Deputy collector nisha bangre ने जमानत मिलने के बाद NDTV से खास बातचीत की है और इस दौरान उन्होंने कहा कि अधिकारियों को अपना काम छोड़कर बीजेपी ज्वाइन कर लेना चाहिए। उन्होंने कहा कि हम शांतिपूर्ण यात्रा निकाल रहे थे, लेकिन पुलिस ने अमानवीय व्यवहार किया है।
nisha bangre जी हमारे साथ मौजूद है, उन्हीं से बातचीत करेंगे। निशा जी, जो पूरा घटनाक्रम हुआ, क्या लगता है किस तरीके की ये जो चीज़ें हैं पूरी लाइन में आई हैं इतने समय से, और जो आप इस्तीफे की मांग जो है वो कर रही हैं, तीन चार महीने से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, लेकिन अब तक जो है कोई भी एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं आया है।
जी, धन्यवाद। देखिए, बात शुरू होती है अ, सर्वधर्म प्रार्थना जो मेरे ही मकान के उद्घाटन में रखी गई थी, जिसमें सभी धर्मों के धर्मगुरु आए थे और सभी धर्मों के धर्मगुरुओं से आशीर्वाद लेकर के हम अपने मकान का उद्घाटन करना चाहते थे।
हम्म।
लेकिन सरकार ने वहीं से रोक लगानी शुरू की, क्योंकि एक बड़ा जन समुदाय अ, मेरे साथ हमेशा से जुड़ा रहा है। बैतूल जिले में भी मेरी पदस्थापना रही, वहीं मेरा मकान बना, तो वहाँ के लोग भी मुझसे अ, दिल से जुड़े हुए हैं। तो इनको ये बात खटकने लगी, क्योंकि उनके जो वहाँ विधायक हैं उन्होंने कार्य किया नहीं, जनता की आकांक्षाओं को पूरा किया नहीं, अ, तो उनसे नाराज़ जो जनता चल रही है उन्हें यही डर लगा कि अगर मैं वहाँ से, अ, अ, अगर कैंडिडेट घोषित होती हूँ किसी भी पार्टी से, तो इनको फिर हारने का डर, अ, जो है वो साफ-साफ दिखाई दिया।
हम्म।
और इसी वजह से उन्होंने हर, अ, एक गतिविधि को मेरे रोकने का प्रयास किया। पहले सर्वधर्म प्रार्थना को रोकने का प्रयास किया और उसके बाद जब मैंने तुरंत, अ, त्यागपत्र दिया कि अब मुझे ऐसे पद पर नहीं रहना है जब मैं अपने ही अधिकारों को प्राप्त नहीं कर सकती, तो फिर, अ, उन्होंने जो है नोटिस देना शुरू किया।
हम्म। हम्म।
मेरे इस्तीफे देने के बाद बैक डेट पे उन्होंने नोटिस देना शुरू किया और मेरे इस्तीफे को रोकने का प्रयास अब तक उनका जारी है। और आपने देखा कि जिस तरीके से हम Bhopal जब पहुंचे, हमारी न्याय यात्रा बहुत शांतिपूर्वक चल रही थी।
हम्म।
बोर्ड ऑफिस पे हमने बाबा साहब की, अ, मूर्ति पर माल्यार्पण किया और हम शांतिपूर्वक निकल रहे थे कि सीएम मुझे बताए कि ये अन्याय वो अपनी इस भांजी के साथ क्यों कर रहे हैं।
हम्म।
मुझसे अभी तक मैंने समय मांगा, नहीं दिया, बहुत सारे लेटर्स मैंने भेजे, कोई जवाब नहीं दिया, तो आप मुझे आंखें मिलाकर बताएं कि क्यों आप मेरा इस्तीफा नहीं स्वीकार कर रहे हैं, मेरे साथ ये अन्याय क्यों कर रहे हैं।
हम्म।
तो क्योंकि वो नजरें नहीं मिला सकते इसीलिए रोकने का काम कर रहे हैं। मैं तो अभी भी कह रही हूँ कि आए, मुझसे नजरें मिला के बात करें और बताएं कि क्यों इस तरह का जो है दुर्भा-, अ, दुर्भावनापूर्ण ये कार्य कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो पुलिस ने हमें रोका। बाबा साहब की, अंबेडकर जी की मूर्ति के आगे जिस तरीके से एक महिला का चीरहरण इन लोगों ने किया, आप देख सकते हैं कि पुलिस की अमानवीय हरकतें वहां पर दिखाई दी कि ये, ये जो रक्षक होने चाहिए ये भक्षक बन गए हैं, गुंडागर्दी पर उतर आए हैं।
हम्म। हम्म।
जिस तरीके से खींचातानी इन्होंने की, जैसे हम अपराधी हैं, आतंकवादी हैं, इस तरह का बर्ताव पुलिस के मद-, Bhopal पुलिस के द्वारा किया गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये बिल्कुल ही जो है निंदनीय है और एक महिला के साथ इस तरह का व्यवहार जो मध्य प्रदेश शासन कर रही है, तो इसके लिए जनता इनको माफ नहीं करेगी और आने वाले चुनाव में इन्हें जरूर मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा।
तो आप क्या कांग्रेस से चुनाव लड़ेंगे या निर्दलीय उतरने की तैयारी है या फिर आम आदमी पार्टी? कई ऑप्शन है खैर मध्य प्रदेश में।
बिल्कुल ऑप्शंस बहुत सारे हैं। अभी मेरा त्यागपत्र मंजूर नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
कांग्रेस ने मेरा समर्थन किया परसों जब मैं वहां पहुंची न्याय यात्रा में, तो पूर्व मंत्री पीसी शर्मा जी वहां आए, महिला प्रदेश अध्यक्ष विभा पटेल जी आए, जिला अध्यक्ष मोनू सक्सेना जी आए, तमाम उनके समर्थक वहां पर मौजूद थे और अभी भी दिग्विजय सिंह जी का मैसेज आया कि वो पहुंचने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कि कांग्रेस साथ है और हम राहुल गांधी जी की जो विचारधारा है कि हम मोहब्बत बांटते हैं, ये नफरत फैलाते हैं, हम मोहब्बत बांटते हैं, तो ज़रूर मैं उससे प्रभावित हूँ। लेकिन वो आने वाला समय बताएगा कि कांग्रेस का क्या सोचना है और हमारी विचारधारा किसके साथ मेल खाती है।